तो ये है सस्ता एप्पल वॉच। तो hello everyone, welcome back to my channel Aaryan tech and gaming. And दोस्तों आज है मेरे पास iCruise के तरफ से icruze Pronto Max. And दोस्तों आज की वीडियो में करने वाला हूं इसका एक फुल रिव्यू, क्योंकि दोस्तों इस वॉच की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस टेन थाउजेंड रुपीज़ है एंड टेन थाउजेंड रुपीज़ मैटर करता है जब आप कोई भी चीज़ परचेज करने जाते हो, कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हो। तो आज की वीडियो में एक क्लियर ओपिनियन दूंगा कि ये वॉच आपको परचेज करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट के बढ़ते इस वीडियो में आगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे, सो लेट्स स्टार्ट. तो गाइस अब बात करते हैं सबसे पहले अनबॉक्सिंग की। तो यहाँ पे अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस अच्छा देखने को मिलता है एंड बॉक्स में यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का देखने मिल जाता है। साइड में कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं। बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें अपना डायल देखने को मिलता है एंड साइड में यहाँ पे रखा हुआ हमें अपना स्ट्रैप देखने को मिलता है एंड स्ट्रैप की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी है। साथ साथ अंदर चलने पर हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स देखने को मिलते हैं जो आप पढ़ सकते हो। साथ साथ हमें यहाँ पे एक वायरलेस चार्जर भी देखने मिलता है यूएसबी टाइप ए के साथ। तो यहाँ पे बॉक्स कॉन्टेंट में कोई भी कमी नहीं की गई है, सभी चीज़ें अच्छे से प्रोवाइड की गई है। अब सीधा आगे बढ़ते हैं डिजाइन पे। तो गाइस डिजाइन की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको फुल मेटालिक बॉडी देखने मिल जाती है एंड यहाँ पे मेटल की जो क्वालिटी है वो मुझे अच्छी लगी है। साथ साथ दोस्तों इसकी वेट की बात करें तो इसका वेट यहाँ पे आपको 36 ग्राम्स देखने मिलता है डायल का एंड वही स्ट्रैप के साथ अगर टोटल वेट लें तो यहाँ पे इसका वेट 59 ग्राम्स देखने मिलता है एंड मैं इसे ज़्यादा हैवी भी नहीं कहूँगा एंड हाथ में ये कंफर्टेबल भी फील होता है, तो ये भी अच्छी चीज़ हो जाती है। आईपी रेटिंग 67 सर्टिफाइड है तो ये अच्छी चीज़ हो जाती है एंड ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, लेकिन मैंने आईपी रेटिंग को अच्छे से अभी टेस्ट नहीं किया तो मैं क्लियर कंक्लूजन आप लोगों को नहीं दे सकता। बटन्स की बात करें तो लेफ्ट साइड में आपको सबसे पहले स्पीकर्स देखने मिलता है, ठीक उसी के नीचे यहाँ पे एक स्पोर्ट्स मोड का बटन दिया गया है जिसके थ्रू आप स्पोर्ट्स मोड को डायरेक्टली स्विच कर सकते हो एंड यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो। राइट साइड में आए तो राइट साइड में हमें यहाँ पे डिजिटल क्राउन देखने मिलता है एंड उसको अगर आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे आप ऐप ड्रॉर पे चले जाते हो। ठीक उसी के नीचे हमें पावर बटन देखने मिलता है जिससे आप वॉच को ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। तो डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हमें 1.9 इंच की एचडी डिस्प्ले देखने मिलती है एंड ये lcd display है। एंड सबसे पहले मैं बता दूं कि कंपनी ने जो फोटोज़ में डिस्प्ले दिखाया था उसके हिसाब से यहाँ पे बेजल्स बहुत ही मोटे देखने मिलते हैं, तो ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। साथ साथ डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो ठीक ठाक मुझे लगी है। हैवी से हैवी लाइटिंग कंडीशन में अगर आप ले जाओगे तो वहाँ पर इसकी डिस्प्ले में इशू आ सकती है, विजिबिलिटी की इशू आ सकती है, तो इस बात का ध्यान रखना होगा। एंड मेरे हिसाब से थोड़ी और ब्राइटनेस इसमें रोल आउट करनी चाहिए थी। वैसे दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की जो स्मूथनेस है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे जिटरनेस देखने को मिलता है, साथ साथ लैग भी करता है, तो ये एक माइनस पॉइंट हो जाता है एंड इसकी डिस्प्ले को मैं स्मूथ नहीं कहूँगा। वैसे दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने मिल जाते हैं इस वॉच के साथ, जो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे।
तो नंबर वन फीचर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे Bluetooth कॉलिंग का ऑप्शन आपको दिया गया है। एंड सबसे पहले कॉल क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे माइक्रोफोन की क्वालिटी मुझे अच्छी नहीं लगी है। सेकंड पर्सन जो बात करता है उसको क्लियर वॉइस नहीं जाती है इसके माइक्रोफोन से, लेकिन स्पीकर्स की बात करें तो स्पीकर्स यहाँ पे अच्छा आउटपुट देता है, इसमें कोई भी इशू नहीं आती है। साथ साथ दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं कि Bluetooth कॉलिंग में बहुत बार इशू भी आता है, यहाँ पे ये ठीक से कनेक्ट नहीं होता है तो ये भी इशू आ जाती है। एंड रही बात डिस्प्ले की, तो दोस्तों डिस्प्ले में एक पॉइंट मैं भूल गया था, यहाँ पे बता दूं कि यहाँ पे डिस्प्ले में टच रिस्पॉन्स की भी काफ़ी ज़्यादा इशू आती है एंड कई बार इसकी टच सेंसिटिविटी काम नहीं करता है एंड टच यहाँ पे नहीं लेता है, तो ये भी इसके डिस्प्ले की मेजर इशू हो जाती है इस पर्टिकुलर वॉच के साथ। आगे बढ़े दोस्तों सेकंड फीचर पे, तो यहाँ पे हमें स्पोर्ट्स मोड का ऑप्शन देखने मिल जाता है, लेकिन ये स्पोर्ट्स मोड जो दिए गए हैं काफी लिमिटेड है। यहाँ पे दोस्तों cycling, running, skipping and walking का ही ऑप्शन दिया गया है। इन चार के अलावा कोई स्पोर्ट्स मोड नहीं दिया गया है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे और भी स्पोर्ट्स मोड ऐड करने चाहिए थे, क्योंकि ये टेन थाउजेंड का वॉच है तो यहाँ पे ज्यादा ऑप्शन होने चाहिए थे। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हेल्थ फीचर की, तो यहाँ पे हेल्थ मॉनिटरिंग में भी आपको तीन चार फीचर्स देखने मिल जाते हैं, जैसे S P O two, blood pressure, साथ साथ हार्ट रेट मॉनिटरिंग एंड दोस्तों यहाँ पे आप टेम्परेचर मॉनिटरिंग भी कर सकते हो। लेकिन दोस्तों जब मैंने इसे ऑब्जेक्ट के ऊपर रख के देखा तब भी ये वर्क कर रहा था, यानी मैं इसकी रीडिंग्स को बिल्कुल ही इनएक्यूरेट कहूँगा एंड यहाँ पे बिल्कुल ही एक्यूरेट ये वर्क नहीं करते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा एंड आप इसके रिजल्ट्स पे, रीडिंग्स पे आप हेल्थ पे रिलाई नहीं कर सकते हो। साथ साथ दोस्तों हमें एक फीचर और देखने मिलता है जो कि मुझे काफी पसंद आया है, वो है शेक टू सेल्फी। एंड दोस्तों यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से वॉच को शेक करके डायरेक्ट सेल्फी ले सकते हो, लेकिन दोस्तों ये कैमरा जो यूज करता है यूजर इंटरफेस का ही करता है, डायरेक्ट फोन का कैमरे से ये कनेक्ट नहीं होता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। हालांकि सेल्फी की क्वालिटी मुझे ठीक ठाक लगी है, तो इसमें कोई भी इश्यूज नहीं आती। 200 mAh की बैटरी दी गई है एंड यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन मैं बता दूं वायरलेस चार्जर जो दिया गया है वो बहुत ही लो एंड चीप क्वालिटी का है एंड प्लास्टिक का है। एंड इसकी बैटरी बैकअप की बात करूँ तो वो भी मुझे अच्छा नहीं लगा है, यहाँ पे तीन से चार घंटे में इसकी बैटरी ड्रेन हो जाती है, तो ये एक बहुत बड़ा इरिटेटिंग पॉइंट लगता है मेरे को। साथ साथ दोस्तों वॉच फेस की बात करें तो यहाँ पे लिमिटेड चार पांच वॉच फेसेस ही दिए गए हैं एंड वॉच फेस को आप यूजर इंटरफेस से जाके चेंज नहीं कर सकते, आपको डायरेक्ट डायल के थ्रू करना पड़ेगा एंड ये बहुत ही लिमिटेड है, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा वॉच फेस देखने नहीं मिलेगा। साथ साथ यहाँ पे टेन थाउजेंड का ये वॉच होने के बाद भी आप अपने गैलरी से वॉच फेस को सिंक नहीं कर सकते, तो ये बहुत बड़ा सैड पार्ट लगा है मुझे इस वॉच का। तो सबसे पहले कनेक्शन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कनेक्शन में बहुत ही ज़्यादा इशू आती है, बार बार कनेक्शन फेल हो जाता है एंड यहाँ पे ये कनेक्शन जो है स्टेबल भी नहीं रहता है एंड बार बार ये डिस्कनेक्ट हो जाता है अपने यूजर इंटरफेस ऐप से। वही ऐप की बात करें तो यहाँ पे ये हैरीफाइन ऐप के साथ कंपैटिबल है एंड ये Android as well as iOS दोनों पे फंक्शन करता है। एंड यहाँ पे इसके इंटरफेस की बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने मिल जाते हैं एंड बेसिक बेसिक यहाँ पे सभी चीज़ें ये शो करता है, इसमें आप कुछ चीज़ें कस्टमाइज भी कर सकते हो, तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। लेकिन यहाँ पे कनेक्शन की बात करें तो ब्लूटूथ वर्जन 5 देखने मिलता है एंड मेरे हिसाब से यहाँ पे ब्लूटूथ वर्जन 5.2 एटलीस्ट होना चाहिए था। एंड कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इशू आती है एंड ये बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग एंड डिस्ट्रैक्टिंग पार्ट हो जाता है इस पर्टिकुलर वॉच का। तो अब आते हैं दोस्तों कंक्लूजन पे। तो मेरा कंक्लूजन ये है, ओवरऑल मेरा सिंपल सा कंक्लूजन है कि टेन थाउजेंड रुपीज़ में ये वॉच बिल्कुल ही वर्थ नहीं है एंड मेरे हिसाब से इससे कम प्राइस में इससे ज़्यादा फीचर ऑफर करने वाले वॉच आपको मिल जाएंगे, तो आप उनकी तरफ जा सकते हो। तो मेरा सजेशन ये है कि आप इस वॉच में पैसे अपने खर्च ना करें एंड दूसरे वॉच की तरफ देखें एंड ये icruze pronto max उतना वर्थ नहीं होता। तो बस गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि वो ये गलत डिसीजन ना लें एंड इस वॉच को परचेज ना करें। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, व्यस्त रहो, मस्त रहो। बाय।